नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं खास खबर। देश में बीते साल कोरोना की जब पहली लहर आई थी तब सबसे ज्यादा खतरा बुजुर्गों और पहले से गंभीर बीमारी से ग्रस्त लोगों को बताया जा रहा था। ऐसे में साल दो हज़ार इक्कीस अठारह फरवरी तक कुल एक लाख छप्पन हजार से ज्यादा लोगों की जान चली गई और सोलह अप्रैल को मौत का आंकड़ा एक लाख चौहत्तर हजार तक पहुंच गया, यानी सत्तावन दिन में अठारह हजार से ज्यादा लोगों की कोरोना से जान चली गई। वहीं कोरोना की दूसरी लहर में खतरा दुगना हो गया है। मेरी जानकारी के मुताबिक दो महीने से कम वक्त में अस्सी हजार बच्चे कोरोना से संक्रमित हुए हैं। इसका मतलब अब बच्चों को वायरस का खतरा पहले से कहीं ज्यादा है। देखिए ये रिपोर्ट। कोरोना की दूसरी लहर में दोगुना खतरा, बच्चों को भी निशाना बना रहा नया स्ट्रेन, बड़ों के जैसे ही बच्चों पर असर कर रहा कोरोना। नोएडा में बच्चों के लिए बनाया गया covidHospital. माना जा रहा है कि कोरोना को लेकर लापरवाही और रियायतें इसकी सबसे बड़ी वजहें हैं। बच्चों का अचानक बाहर ज्यादा निकलना, स्कूल कॉलेज का खुल जाना, लोगों से मिलना, ग्रुप में खेलना, खराब हाइजीन और मास्क न पहनने जैसी वजहों के चलते कोरोना का नया स्ट्रेन बच्चों को आसानी से अपनी चपेट में ले रहा है। हाल ही में गुजरात के सूरत में चौदह दिन के नवजात बच्चे की कोरोना की वजह से जान चली गई। वहीं सात अप्रैल को सूरत में तेरह साल के एक और बच्चे की जान चली गई। पानीपत में तो मां के गर्भ में ही बच्चे को कोरोना हो गया, जिससे मां पहले से ही संक्रमित है। इन सब आंकड़ों को अब देखते हुए कोरोना ने इस बार कई धारणाएं बदली हैं। कोरोना की पहली लहर में माना जाता था कि इसका बच्चों पर असर घातक नहीं है, लेकिन इस बार यह धारणा टूट गई है। दूसरी लहर में बच्चों पर संक्रमण का प्रभाव बड़ों जैसा। डॉक्टर और एक्सपर्ट्स की माने तो कोरोना की दूसरी लहर में बच्चों पर संक्रमण का प्रभाव ठीक उसी तरह से होता है जैसे किसी बड़े पर। अंतर यह है कि अब भी बच्चों में कोरोना से लड़ने की क्षमता दूसरों से ज्यादा है, लेकिन कई मामले ऐसे भी आए हैं जहां बच्चों की जिंदगी को बचाया नहीं जा सका। लिहाजा सावधान रहना बेहद जरूरी है। एक्सपर्ट के मुताबिक अगर बच्चों को डायरिया, उल्टी, पेट में दर्द की शिकायत हो तो तुरंत सावधान हो जाइए। वहीं अगर बच्चे को तेज बुखार, सांस लेने में दिक्कत, हल्की खांसी, नाक का लगातार बहना जैसे हो रहा हो तो ये भी कोरोना संक्रमण के लक्षण के अंतर्गत ही आता है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि जब बच्चा बहुत जल्दी थकने लगे और भूख भी कम हो जाए तो इसे बिल्कुल भी नजरअंदाज न करें। तुरंत नजदीकी डॉक्टर से संपर्क कर समय से बच्चे को इलाज दें।
बता दें कि हाल ही में नोएडा में दस बच्चों के कोरोना वायरस संक्रमित पाए जाने के बाद सेक्टर तीस में स्थित सुपर स्पेशलिटी चाइल्ड हॉस्पिटल में बच्चों के लिए पचास बेड का कोविड नाइन्टीन अस्पताल शुरू किया गया है। हालांकि इस कोविड नाइन्टीन अस्पताल में सिर्फ अठारह साल से कम उम्र के संक्रमित मरीजों का इलाज ही किया जाएगा। इस अस्पताल के चौथे फ्लोर पर यह कोविड नाइन्टीन सेंटर बनाया जाएगा। इसमें बच्चों को आम संक्रमित लोगों से बचने के लिए खास इंतजाम किए गए हैं। इलाज के लिए आए आम बच्चों और उनके परिजनों को इस कोविड नाइन्टीन केयर सेंटर से अलग रखा जाएगा, जहां उन्हें इलाज की अलग से सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी। अगर जरूरत पड़ी तो भविष्य में बच्चों के लिए बेड की संख्या बढ़ाई भी जाएगी। वहीं मॉडर्ना ने अमेरिका में बच्चों पर कोरोना वैक्सीन का ट्रायल कुछ हफ्ते पहले शुरू किया था। इसे किड कोव अभियान कहा गया था। इस अभियान के तहत अमेरिका और कनाडा में छह महीने से ग्यारह साल तक के छह हज़ार सात सौ पचास बच्चों को ट्रायल के लिए रजिस्टर किया गया है। वहीं मॉडर्ना के अलावा और भी कई कंपनियां बच्चों पर कोरोना वैक्सीन का ट्रायल कर रही हैं। फाइजर बायोएनटेक बच्चों पर अपने वैक्सीन को लेकर स्टडी कर रही है। साथ ही जॉनसन एंड जॉनसन भी बारह साल से अठारह साल के बच्चों पर वैक्सीन के ट्रायल का ऐलान कर चुकी है। ऐसे में उम्मीद है कि इस साल के अंत तक बच्चों के लिए भी वैक्सीन आ जाएगी। Bureau report, news world India. फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए news world India.